हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel perfect study GS में। दोस्तों आज हम लोग प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं bihar police प्रीवियस ईयर का हॉल प्रश्न पत्र, जो कि दोस्तों यह आठ तीन दो हज़ार बीस का द्वितीय पाली का प्रैक्टिस सेट होगा, जिसमें दोस्तों हम लोग सौ क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं। दोस्तों इससे पहले हम लोग आठ तीन दो हज़ार बीस का प्रथम पाली का प्रैक्टिस सेट कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों यह हम जो सीरीज चला रहे हैं bihar police सिपाही का प्रीवियस ईयर का प्रैक्टिस सेट, जो कि हम लोग दस साल का प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं। तो दोस्तों अभी तक आप, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको पहले प्राप्त होगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि भारत का सबसे अधिक लीची का उत्पादक राज्य है। एक का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बिहार। दोस्तों हम लोग फास्ट प्रैक्टिस सेट करेंगे क्योंकि यह प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन दिया हुआ है, हम लोग फास्ट इसका प्रैक्टिस सेट करते हैं। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। प्रश्न संख्या दो में कह रहा है कि बायोफाइटा पादप सामान्यतः पाए जाते हैं। दो का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नम और छायादार आवासों में। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन में आपको कह रहा है कि राज्य के राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रयुक्त की जा सकती है। तीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि राज्य सूची पर। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चार में आपको कह रहा है कि यदि निम्न अभिक्रिया पर, प्रश्न संख्या चार में कह रहा है कि यदि निम्न अभिक्रिया पर विचार करें, यानी कि M N O four plus five E M N A square, तब के एम एन ओ फोर का तुल्यांकी भार होगा, यह आपको पूछ रहा है। चार का राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर डी, यानी कि इसका तुल्यांकी भार हो जाएगा, तुल्यांकी भार बराबर अनुभार बटा पाँच, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, प्रश्न संख्या पाँच में आपको मैथ दिया हुआ है, इसका राइट आंसर बता देते हैं। पाँच का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सोलह पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर छः में कह रहा है कि पक्षियों में तेल अथवा प्रीन ग्रंथि किस भाग में होती है।
छः का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पूरे शरीर पर होती है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सात में कह रहा है कि अंतः श्वसन तभी होता है जब वायुमंडलीय दाब से फेफड़ों का दाब डैश हो। सात का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कम हो। नेक्स्ट देख लेते हैं प्रश्न संख्या आठ में कह रहा है कि निम्नलिखित में से दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है। आठ का राइट आंसर हो जाएगा option number B Anamudi. Next देख लेते हैं दोस्तों, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो हम डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे देंगे, आप लोग जा कर के वहाँ से प्राप्त कर लीजिएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं प्रश्न संख्या नौ में कह रहा है कि सूती वस्त्र के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। नौ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मोहनजोदड़ो में। नेक्स्ट देख लेते हैं इंग्लिश का क्वेश्चन दिया हुआ है कि आपको replace the underline part of the sentence with one word from the given option, यानी कि वन वर्ड दिया हुआ है it is liable to catch fire easily. तो दस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इनफ्लेम इनफ्लेमेबल, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं प्रश्न संख्या आपको ग्यारह में दे रहा है घटते क्रम में। प्रश्न संख्या ग्यारह में निम्न कार्बोक्सिलिक अम्लों को उनकी अम्लीय क्षमता के घटते हुए क्रम में आपको बताना है। ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पहले तीन हो जाएगा, यानी कि फ्लोरो एसिड फ्लोरो एसिटिक अम्ल हो जाएगा, उसके बाद क्लोरो एसिटिक अम्ल हो जाएगा, उसके बाद एसिटिक अम्ल हो जाएगा और अंत में आपको ब्यूटायरिक अम्ल हो जाएगा, यानी कि ग्यारह का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं प्रश्न संख्या बारह में कह रहा है कि रामचंद्र शुक्ल द्वारा रचित कविता की परख निबंध का मूल भाव क्या है। बारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कविता का मूल्यांकन करना। नेक्स्ट देख लेते हैं प्रश्न संख्या तेरह में कह रहा है कि जैव पुष्टिकरण के लिए पादप प्रजनन, यानी कि जैव पुष्टिकरण के लिए डैश के लिए पादप प्रजनन आपको बताना है। तो तेरह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि उन्नत खाद्य गुणवत्ता, यानी कि जैव पुष्टिकरण जो है वह उन्नत खाद्य गुणवत्ता के लिए पादप प्रजनन है। नेक्स्ट देख लेते हैं प्रश्न संख्या चौदह में दे रहा है कि choose the correct tense of the verb from the given option, यानी कि they dash the radio all evening. आपको बताना है कि इसमें करेक्ट टेंस का वर्ब इसमें क्या भरा जाएगा। तो चौदह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि वेयर लिसनिंग टू, यानी कि they were listening to the radio all evening, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। प्रश्न संख्या पंद्रह में कह रहा है कि बिहार में 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला डैश है। तो पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि शिवहर। नेक्स्ट देख लेते हैं। मैथ का क्वेश्चन दे रहा है कि दस के पावर एन माइनस वन सदैव ग्यारह से विभाजित होता है जब सोलह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एन एक सम संख्या है तो आपको विभाजित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रश्न संख्या सत्रह में कह रहा है कि निम्न में से कौन सा योगात्मक बहुलक है। सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि नायलॉन छियासठ जो है यह आपको योगात्मक बहुलक है। नेक्स्ट देख लेते हैं। प्रश्न संख्या अठारह में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से वृक्ष में अपस्थानिक मूल पाई जाती है। अठारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि बरगद का वृक्ष। नेक्स्ट देख लेते हैं। उन्नीस में सोनार में डैश तरंगे प्रयुक्त होती है। उन्नीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पराध्वनि तरंगे प्रयुक्त होती है। नेक्स्ट देख लेते हैं। मैथ का क्वेश्चन दिया हुआ है, इंटीग्रेशन है, यह इंटर लेवल का मैथ है, यानी कि बीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पाई स्क्वायर बटा एट इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 21 में आपको कह रहा है कि स्टेनलेस स्टील में निम्न में से कौन सा तत्व मौजूद नहीं है। 21 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि टंगस्टन। नेक्स्ट देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 22 में आपको कह रहा है कि कुमार गंधर्व के संगीत की मुख्य विशेषता क्या थी। 22 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मालवा लोकधुन और हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 में आपको कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 23 में कि आंख की संरचना में निम्नलिखित स्तर पाए जाते हैं। आपको 23 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि श्वेत पटल, श्वेत पटल, उसके बाद नेत्र श्लेष्मा, उसके बाद रंजित पटल और दृष्टि पटल, यानी कि आंख की संरचना निम्नलिखित स्तर पाए जाते हैं बाहर से अंदर तक। इन स्तरों का सही क्रम आपको पहले श्वेत पटल हो जाएगा, उसके बाद नेत्र श्लेष्मा, उसके बाद रंजित पटल और अंतिम में दृष्टि पटल हो जाएगा, यानी कि तेईस का राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, मैथ का क्वेश्चन दिया हुआ है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एक दीर्घवृत्त। नेक्स्ट देख लेते हैं, प्रश्न संख्या 25 में कह रहा है कि कोशिका में अनुवांशिक पदार्थ है। 25 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि डीएनए। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, यह प्रीवियस ईयर का आठ तीन दो हज़ार बीस का सेकंड शिफ्ट का क्वेश्चन है, जो कि हूबहू आपका जो एग्जाम में आप लोग एग्जाम दिए होंगे तो आप लोग को यह क्वेश्चन जरूर याद होगा। देख लेते हैं 26 में कह रहा है कि निम्न में से किस प्रकार के बल्ब में ऊर्जा की खपत सबसे कम होगी। 26 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एलईडी। नेक्स्ट देख लेते हैं 27 में आपको इंग्लिश दिया हुआ है, selected the correct transformation from indirect to direct, यानी कि आपको नरेशन दिया हुआ है डायरेक्ट से इनडायरेक्ट से डायरेक्ट में आपको बनाना है। दे रहा है कि he said that he had to work hard. 27 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि he said I have to work hard. Next देख लेते हैं प्रश्न संख्या 28 में कह रहा है कि निम्नलिखित में से जम्मू एवं कश्मीर में खारे पानी की झील कौन सी है। 28 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि डल झील। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 29 में कह रहा है कि भारत में वन जीव संरक्षण अधिनियम जिस वर्ष लागू किया गया वह है। 29 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1972। नेक्स्ट देख लेते हैं 30 में कह रहा है कि डैश वह पादप है जिसमें बीज फलों के भीतर होते हैं। 30 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एंजियोस्पर्म वह पादप है जिसमें बीज फलों के भीतर होते हैं, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं प्रश्न संख्या 31 में कह रहा है कि किसको ग्लूकोज के साथ गर्म करने पर रजत दर्पण बनता है। 31 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि टालेन अभिकर्मक जो है यह आपको ग्लूकोज के साथ गर्म करने पर रजत दर्पण बनता है। नेक्स्ट देख लेते हैं मैथ का क्वेश्चन दिया हुआ है आपको, इसमें मैथ में कह रहा है कि transform the following sentence into interrogative sentence from the option that follow. इसमें आपको इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाना है इसका, यानी कि नोबडी बिलीव्स ए लेयर, यानी कि बत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि do you believe a liar. Next देख लेते हैं प्रश्न संख्या तैंतीस में कह रहा है कि भार का एसआई मात्रक है। तैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि न्यूटन। नेक्स्ट देख लेते हैं प्रश्न संख्या चौंतीस में कह रहा है कि राम तजु पे गुरु न विसारू, गुरु के सम हरिकु न निहारू, उपयुक्त पंक्तियों में किसको महत्व दिया गया है? तो चौंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि हरि को। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा चित्र लियोनार्डो दा विंची द्वारा नहीं बनाया गया? पैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि लास्ट जजमेंट जो है यह आपका लियोनार्डो दा विंची द्वारा नहीं बनाया गया। दोस्तों अगर आप लोग बिहार दरोगा का भी प्रैक्टिस सेट अगर करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर जाके प्रैक्टिस सेट कर सक-, कर सकते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस में आपको कह रहा है कि choose the correct translation of the following sentence, यानी कि Mahatma Gandhi adopted the path of non violence. आपको इसका ट्रांसलेशन करना है कि यह हिंदी ट्रांसलेशन इसका क्या होगा, इंग्लिश ट्रांसलेशन दिया हुआ है। तो छत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि महात्मा गांधी ने अहिंसा का मार्ग अपनाया। नेक्स्ट देख लेते हैं थर्टी सेवन में कह रहा है कि जल विश्लेषण पर स्टार्च देता है। सैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ग्लूकोज। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, फलन दिया हुआ है आपको, इसका राइट आंसर करना है अड़तीस का। अड़तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि प्रत्येक बिंदु पर संतत है, संतत है, प्रत्येक बिंदु पर संतत है। नेक्स्ट देख लेते हैं प्रश्न संख्या उनचालीस में आपको इंग्लिश दिया हुआ है, selected the option that means the same as the given item है, the split hairs, the split hairs दे रहा है, माफ कीजिएगा द नहीं, टू स्प्लिट हेयर्स, यानी कि उनचालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि to in engage in discussion irrelevant details, यानी कि उनचालीस का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करना है, आपको रावण का पर्यायवाची बताना है। तो 40 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि दशानन। नेक्स्ट देख लेते हैं, इसमें 41 में पूछ रहा है कि बल का विमीय समीकरण। 41 का हम छोटा कर देते हैं, 41 का पूछ रहा है कि बल का विमीय समीकरण आपको बताना है। 41 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि F बराबर m के पावर वन, एल के पावर वन और टी माइनस टू, यानी कि ऑप्शन सी जो हो जाएगा वह बल का विमीय समीकरण हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, 42 में आपको कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक तिलक ने लिखी है। 42 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि गीता रहस्य। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 43 में आपको कह रहा है कि अमृतसर एवं शिमला लगभग एक ही अक्षांश पर स्थित है, परंतु उनकी जलवायु में भिन्नता का कारण है। 43 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, या उनकी ऊंचाई में भिन्नता, यानी कि 43 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, प्रश्न संख्या 44 में कह रहा है कि जब कोई वस्तु मुक्त रूप से पृथ्वी की ओर गिरती है तो उसकी कुल ऊर्जा। 44 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नियत रहती है। नेक्स्ट देख लेते हैं, 45 में आपको कह रहा है कि मनुष्य में प्रति मिनट हृदय स्पंद होता है। 45 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 72 बार। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 46 में कह रहा है कि मस्तिष्क ज्वर जिस जीव देह के कारण होता है वह है। 46 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, माफ कीजिएगा, 46 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि जीवाणु से। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन यह मैथ का दिया हुआ है, इसका राइट आंसर हम बता देते हैं। 47, 47 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट देख लेते हैं, 48 में आपको कह रहा है कि गन मेटल किसकी मिश्र धातु है। 48 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सी यू एस एन तथा जेड एन का मिश्र धातु है गन मेटल। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रश्न संख्या 49 में कह रहा है कि तृतीय बौद्ध सभा किस स्थान पर बुलाई गई थी। 49 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पाटलिपुत्र में बुलाई गई थी और यह अशोक के शासनकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, मैथ दिया हुआ है जो कि माध्यिका और बहुलक है। 50 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 51 में आपको कह रहा है कि वायुमंडल में तापमान की समान पतन दर है। 51 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 6.5 degree centigrade by kilometre. Next देख लेते हैं, प्रश्न संख्या 52 में कह रहा है कि उन्नीस सौ उन्नीस बीस के दौरान दरभंगा राज में किसान आंदोलन का नेता कौन था? बावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि स्वामी विद्यानंद। नेक्स्ट देख लेते हैं, इंग्लिश का क्वेश्चन दिया हुआ है आपको, इंग्लिश का क्वेश्चन है, आपको पैसिव वॉइस इसको बनाना है, एक्टिव से पैसिव, और छोटा कर देते हैं, एक्टिव से पैसिव आपको बनाना है। कह रहा है कि we have to pick the fruit very early in the morning, otherwise we can't get to the market in time. आपको एक्टिव से पैसिव बनाना है। तो तिरपन का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि fruit has to be picked very early, otherwise it can not be got to the market. Next question देख लेते हैं, प्रश्न संख्या चौवन में आपको मैथ दिया हुआ है, चौवन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देख लेते हैं, प्रश्न संख्या पचपन में कह रहा है कि क्यूनिफॉर्म शब्दावली का संबंध है। पचपन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि मेसोपोटामिया लेखन से। नेक्स्ट देख लेते हैं, 56 में कह रहा है कि भारत की विदेश नीति आधारित है। छप्पन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि गुट निरपेक्षता की नीति पर। नेक्स्ट देख लेते हैं, 57 में आपको कह रहा है कि स्पिनिंग जेनी की खोज किसने की। संतावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि जेम्स हारग्रीव्स ने। नेक्स्ट देख लेते हैं, प्रश्न संख्या 58 में कह रहा है कि ईडीटीए एक डैश लिगेंट है। अंठावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह हेक्सा डेंटेड है। क्या है? ईडीटीए एक हेक्सा डेंटेड लिगेंट है। नेक्स्ट देख लेते हैं, 59 में कह रहा है कि मीराबाई का जन्म हुआ था। उनसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राजस्थान में। नेक्स्ट देख लेते हैं, साठ में कह रहा है कि मंदार पर्वत बिहार के डैश जिले में स्थित है। साठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह भागलपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट देख लेते हैं, 61 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि पाँच परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 62, 62 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 24 घंटे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रश्न संख्या तिरसठ में आपको कह रहा है कि किसी बात को अत्यधिक बढ़ा कर कहना वाक्यांश के लिए सही शब्द है। तिरसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि अतिशयोक्ति। नेक्स्ट देख लेते हैं, प्रश्न संख्या चौंसठ में आपको कह रहा है कि मयूरभंज खनिज क्षेत्र स्थित है। चौंसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि उड़ीसा में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रश्न संख्या पैंसठ में आपको कह रहा है कि श्वेत प्रकाश की एक किरण कांच के प्रिज्म पर आपतित होती है, वह प्रकाश वर्ण जो कांच के प्रिज्म से गुजरने पर अधिकतम विचलित होता है, यानी कि पैंसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बैगनी। नेक्स्ट देख लेते हैं। प्रश्न संख्या छियासठ में कह रहा है कि सी सिक्सटी के एक अणु में कितने षष्टकोणीय और पंचकोणीय आकृति होती है? तो छियासठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बीस षष्टकोण और बारह पंचकोण। नेक्स्ट देख लेते हैं। सिक्सटी सेवन मैथ आपको दिया हुआ है, सड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देख लेते हैं। प्रश्न संख्या अड़सठ में आपको कह रहा है कि निम्न में से कौन सा कथन भारतीय संविधान की प्रस्तावना के संबंध में सही नहीं है। अड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि प्रस्तावना में अभी तक सिर्फ दो बार ही, और छोटा कर देते हैं, सिक्सटी एट, सिक्सटी एट में का डी हो जाएगा राइट आंसर। कह रहा है कि प्रस्तावना में अभी तक सिर्फ दो बार ही संशोधन किया गया है, यह आपका सही नहीं है। प्रस्तावना में अभी तक केवल एक बार संशोधन किया गया है, यानी कि अड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन में आपको कह रहा है, प्रश्न संख्या सिक्सटी नाइन में कि हिंद महासागर में अमेरिकी नौसेना अड्डा स्थित है। उनहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि डिएगो गार्सिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्तर में choose the appropriate modal and fill in the blank, यानी कि आपको इसमें मॉडल भर, भरना है आपको इस खाली जगह में। सत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इसमें मे भरा जाएगा, यानी कि may the train arrive so soon. Next question देख लेते हैं। सेवेंटी वन में कह रहा है कि मानव त्वचा का अध्ययन करने वाले विज्ञान की शाखा कहलाती है। सेवेंटी वन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि डार्मेटोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सेवेंटी टू में आपको मैथ दिया हुआ है और सेवेंटी टू का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि टू पी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रश्न संख्या सेवेंटी थ्री में कह रहा है कि निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी अफ्रीका महाद्वीप में स्थित नहीं है। सेवेंटी थ्री का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि हडसन नदी जो है वह अफ्रीका महाद्वीप में स्थित नहीं है।
नेक्स्ट देख लेते हैं 74 में कह रहा है कि रॉकेट किसके संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। 74 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि रेखीय संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसा वीडियो आपको हम लेकर के आते रहेंगे, आपके लिए बहुत ही फायदेमंद है। और इसके बाद प्रैक्टिस सेट भी आपका bihar police का हम चलाने वाले हैं, तो आप लोग इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसे लाइक करना नहीं भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। 75 में कह रहा है कि निम्न में से कौन सा एक रूपांतरित तना है। 75 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आलू जो है यह एक रूपांतरित तना है। नेक्स्ट देख लेते हैं 76, 76 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 4। नेक्स्ट देख लेते हैं 77 में कह रहा है कि लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करती है। 77 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि लोकसभा के स्पीकर को। नेक्स्ट देख लेते हैं 78, 78 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 64,000। नेक्स्ट देख लेते हैं 79 में कह रहा है कि चांद का मुंह टेढ़ा कृति के लेखक हैं। 79 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मुक्ति बोध जो है वह चांद का मुंह टेढ़ा के लेखक हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं 80 में कह रहा है कि केंचुओं में क्लेटलम खंड होते हैं। 80 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 14, 15, 16 एवं 17। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 81 में कह रहा है कि क्लोरोफिल डै-, डैश की उपस्थिति में बनता है। 81 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मैग्नीशियम की उपस्थिति में बनता है। नेक्स्ट देख लेते हैं 82 में कह रहा है कि प्रकाश अनुवर्तन में जुड़े हुए हार्मोन हैं। 82 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ऑक्सिन हार्मोन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं प्रश्न संख्या 83 में choose the appropriate one word substitution आपको दिया हुआ है। A man whose wife is dead. 83 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि विडोवर। उसको हम लोग विडोवर कहते हैं, जिसकी पत्नी मर गई हो उसको हम लोग विडोवर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं प्रश्न संख्या 84 में कह रहा है कि उन तत्वों का समूह छाटिए जिसमें केवल धातुएं हो। 84 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि B E C A S R और एन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 84 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। प्रश्न संख्या 85 में कह रहा है कि राज्य सरकारों का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? तो 85 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि राज्यपाल। नेक्स्ट देख लेते हैं 86 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि 72। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हो जाएगा 87 में आपको कह रहा है कि मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट यानी कि सत्तासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि भारत सरकार अधिनियम 1919 का आधार बनी। नेक्स्ट देख लेते हैं 88 में आपको कह रहा है कि क्षुद्रतम एंग्रियोस्पर्म है, क्षुद्रतम एग्रीयोस्पर्म है। 88 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि वोल्फिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रश्न संख्या नवासी में कह रहा है कि पिछले कुछ वर्षों में अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र ने बिहार में सबसे तेजी से विकास दर्ज किया है? तो नवासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि विनिर्माण क्षेत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रश्न संख्या नब्बे में कह रहा है कि अनुवांशिकता का जनक है। नब्बे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि ग्रेगर मेंडल जो है वह आनुवंशिकता के जनक है। नेक्स्ट देख लेते हैं 91 में कह रहा है कि किस अनुच्छेद के अनुसार भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है। 91 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद तीन सौ बावन। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रश्न संख्या 92 में कह रहा है कि भारत के संविधान में चुनाव प्रणाली का प्रावधान किन अनुच्छेदों में किया गया है? तो 92 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद 324 से अनुच्छेद 329 तक में किया गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं। इंग्लिश का क्वेश्चन है कि select the antonyms of the given word यानी कि जेन्युइन का आपको एंटोनिम्स बताना है। 93 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि फॉल्स हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 94 में select the correct select the correctly spelled word यानी कि करेक्टली स्पेलिंग आपको बताना है कि इसमें से कौन है। 94 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि अल्टरेशन जो है यह आपका करेक्ट आपका वर्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 95, 95 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 12%। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 96 में आपको कह रहा है कि पौधे जो नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं को क्या कहते हैं। 96 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उसको हम लोग हेलोफाइट कहते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 97 में कह रहा है कि संवहनी पौधे में पानी किससे ऊपर जाता है? तो 97 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि जाइलम टिश्यू से। नेक्स्ट देख लेते हैं।
97 का राइट आंसर ऑप्शन डी यानी कि जाइलम टिश्यू। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 98 में कह रहा है कि आरएनए का मुख्य कार्य है। 98 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि प्रोटीन संश्लेषण। नेक्स्ट देख लेते हैं। 99 में आपको दे रहा है कि राज्यसभा में होते हैं, यह आपको बताना है। छोटा कर देते हैं। दे रहा है क्वेश्चन हम पढ़ देते हैं, उसके बाद हम आंसर बता देते हैं। दे रहा है 99 में कि राज्यसभा में होते हैं, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि 250 सदस्य, जिसमें से 12 सदस्य भारत के राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं। अंतिम क्वेश्चन आज का हो जाएगा 100। कह रहा है कि राष्ट्रीय सुरक्षा समिति का प्रधान कौन होता है। 100 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि प्रधानमंत्री। तो दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट जो हम लेकर आए थे यह आपको Bihar police previous year question जो था आठ तीन दो हज़ार बीस, आठ तीन दो हज़ार बीस का आपको सेकंड पाली यानी कि द्वितीय पाली का प्रैक्टिस सेट। इससे पहले दोस्तों हम प्रथम पाली का प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम के माध्यम से, और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको पहले प्राप्त होगा। और दोस्तों हम दस साल, दस या बारह साल का हम प्रैक्टिस सेट कराएंगे प्रीवियस ईयर, उसके बाद हम आपको बुक से प्रैक्टिस सेट कराएंगे, जो भी अच्छा बुक होगा उससे प्रैक्टिस सेट हम कराएंगे। और दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम का लिंक दे दिए हैं, आप लोग जा करके वहाँ से इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।